चॉकलेट कोको बीन्स से बनाई जाती है और इस प्रक्रिया में कई महत्वपूर्ण चरण शामिल होते हैं। हार्वेस्टिंग। कोको बीन्स को कोको के पेड़ की फली से काटा जाता है। फर्मेंटेशन। फलियों को उथले कंटेनरों में रखा जाता है और कई दिनों तक फर्मेंटेशन के लिए छोड़ दिया जाता है। यह प्रक्रिया फलियों का स्वाद विकसित करने के लिए महत्वपूर्ण है। ड्राइंग। फर्मेंटेशन के बाद फलियों को धूप में सूखने के लिए फैला दिया जाता है, जिससे उनमें नमी की मात्रा कम हो जाती है। रोस्टिंग। सूखी फलियों को चॉकलेट का स्वाद लाने के लिए भूना जाता है। भूनने का तापमान और अवधि अलग-अलग हो सकती है, जिससे अंतिम स्वाद प्रभावित होता है। क्रैकिंग एंड विनोइंग। भुनी हुई फलियों को तोड़कर खोला जाता है और बाहरी आवरण, भूसी, को भीतरी निब से अलग कर दिया जाता है। ग्राइंडिंग। निब को पीसकर पेस्ट बनाया जाता है, जिसे कोको मैस या चॉकलेट लिकर कहा जाता है। इसमें अल्कोहल नहीं है, यह पिसे हुए कोको ठोस पदार्थों से बना एक तरल है। कॉन्चिंग। चॉकलेट लिकर को कोंच में लगातार मिश्रित और वातित किया जाता है, जो बनावट को चिकना करता है और स्वाद को बढ़ाता है। टेम्परिंग। चॉकलेट को सावधानी से ठंडा करके और दोबारा गर्म करके तड़का लगाया जाता है। यह कदम सुनिश्चित करता है कि तैयार उत्पाद चमकदार दिखे और टूटने पर भी संतुष्टिदायक लगे। Moulding and cooling. Tempered chocolate को विभिन्न आकार और आकार बनाने के लिए सांचों में डाला जाता है, फिर इसे जमने के लिए ठंडा किया जाता है। पैकेजिंग। एक बार जब चॉकलेट सख्त हो जाए तो इसे सांचों से निकाल लिया जाता है, पैक किया जाता है और वितरण के लिए तैयार किया जाता है। तो ये है चॉकलेट प्रोडक्शन की की स्टेप्स।